ओमो नमाहिश्वै दुस्तो मेश रासी बलेजात्कों का इस चैनल पे स्वागत हैं इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं 26 मार्च 2024 की सुबह है तीन बचकर चार मिनट पर बुध देव मेश रासी में प्रविस करने वले हैं और देव गुरु ब्रहस्पती के साथ यूती बनाने वले हैं और 15 दिनों तक यानि 14 अप्रेल 2024 तक गुरु और बुध मेश रासी में यूती बना कर गोचर करने वले हैं इन दोनों ग्रहों की यूती काफी लावकारी सावित होती है तो इसका कई रासी बेले जात्कों के जीवन में सफलता मिलने बली है और कई रासी बेले जात्कों को इसका नुक्सान भी होने बला है मेस राशी वेले जात्कों के जिवन में कैसा प्रभाव दिखाई देगा इस वडियों में हम आपको जानकारी देने बली है मेस राशी वेले जात्कों आपके राशी में ही इन दोनों ग्रहों की यूती बन रही है तो किन किन छित्रों में आपको साकरात्मक्ता मिल सकती है और कहां पर आपको सावधानी पूर्वक चलने के आप सकता भी रहने वली है देखे देव गुरु ब्रहस्पति जोतिस सास्तर में सबसे प्रभावसाली ग्रह मने जाते हैं जहां ब्रहस्पति के सुवप प्रभाव से सात्विक्ता, बौधिक छमता की मजबूती, संतान की उन्नती, वैवाहिक सुख, धार्मिक कारियों में अबल वनना और गुरु के प्रभाव से ही इमानदारी की प्राप्ति जिवन में होती है वहीं बुध देव जोतिस सास्त्र में एक रास्री में सबसे कम समय तक यानि 23 दिनों तक गोचर करने बले ग्रह मने जाते हैं और बुध के विना भी कई प्रकार की चिज़ें अधूरी हैं बली बुध का प्रभाव ही जीवन में वाड़ी में कुशागर बुधी बुध्धिमत्ता की प्रवलता ब्यापारिक जीवन में सुवता देता है तथा बुध मानसिक रूप से एकागरता देने बला ग्रह माना जाता है ऐसे में इन दोनों सक्तिसाले ग्रहों की यूती बुध और गुरू की यूती क्या प्रभाव आपको दे सकती है इसकी जानकारी अब आईए हम आपको देते हैं यह जानकारी आपके चंद राश्वी के ऊपर प्रभावी है आप इसे इसी आधार पर दिखें मेश रासी बहले जातकों बुध आपके पराक्रम भाव और आपके रोग भाव के स्वामी मने जाते हैं और 26 तारिक को ये आपके राशी के प्रथम भाव पर प्रभावी होने वले हैं तो मेश रासी बहले जातकों के जीवन में कई प्रकार की साकरत्मक्ता मिलने वली है प्रथम भाव पर गुरु और बुध की युती बनने से आपकी बहुत धिक छमता और आपके व्यक्तित्तों में आकर्षण बढ़ने वला है पंद्रा दिनों की सम्यावदी में कर्म छेत्र के मामले में उत्साह और सफलता मिल सकती है ऐसे जाता है जो वर्तमान समय में बुध यानि छेत्रों में काम कर रहे हैं जैसे यदि आप टीचर हैं, लॉयर हैं, जज हैं, वकील हैं या वर्तमान समय में वक्ता का काम करते हैं मेडिया लाइन में यदियाप जुड़े हुए हैं या किसी प्रकार से व्यापारिक छेत्रों से यदियाप का जुड़ाव है तो ये समय आपके जिवन में सुबता देने वला है इस सम्यावदी में पारिवारिक जीवन में साकारात्मक्ता में सरासी वलेजात्कों को देखने के लिए मिल सकती है पिछले समय से यदि आपके जीवन में पारिवारिक उतार चढ़ाओ या परिवार संबंधी किसी प्रकार का विवाद चल ला है इन पंद्रे दिनों की सम्यावधी में पारिवारिक एकागरता में आपको बढ़ुत्तरी देखने के लिए मिलने वली है इन दोनों ग्रहों का प्रथम भाव में होना सिक्षा के शेत्र में जबर्जस्त उन्निती में सरासी वलेजात्कों को देने वला है यनि आप विद्यार्थी जिवन में यदि आप जुड़कर सिक्षा ध्यान कर रहे हैं तो ये समय आपके जिवन में उच्षा के साथ सफलता दे सकता है खास तोर से ऐसे जातक जो परिक्षा प्रत्योगिता के तयारी कर रहे हैं गुरु की पंचम दृष्टी आपके राश्वी के पंचम भाव पर जाने वली है और नवम भाव पर जाने वली है तो दोनों भाव सिक्षा के लिए जिम्मेदार हैं तो आपके जिवन में ये समय उलेखनी ये सफलता विद्यार्थियों को देने वाला है साथ में दोनों ग्रहों का प्रभाव आपके सब्तम भाव पर प्रभावी होगा यदि या वैवाहिक जिवन में काफी ज्यादा उतार चड़ाओ या वैवाहिक परिसानी महसूस कर रहे हैं तो जिवन साथी के साथ उल्लास और जिवन साथी के साथ संबंधों में सुधार इस समयावधि में मिल सकता है और में स्राशी वैल जात्कों के जिवन में यात्राओं से लाव की संभावना भी बन रही है लंबे दूरी की यात्राओं पर जाने की अवसर भी आपको मिलेगा और यात्रा के माध्यम से भी लाव प्राप्त कर सकते हैं ये 15 दिन आपके अब अगर आपके लिए धार्मे कुपाई की जनकारी दिया जाए जिवन में सुवता और बुद्ध जने दुस्प्रभावों को यदि आप समाप्त करना चाते हैं वाणी के द्वारा कडवे सब्दों का प्रियोग आपको नहीं करना है बुद्ध वाणी के कारक माने जाते हैं तो आपको इस सम्यावधि में रिस्तों में उच्सा बना कर चलना चाहिए रिस्तों में भावनात्मक रोप से आवेगित होकर आपको क्रोध पूर्वक स्थति प्रियों में आकर कडवे सब्दों का प्रियोग नहीं करना चाहिए गौमाता के लिए यदि आप नियमित रूप से हरे चारे का प्रबंद करते हैं तो इस्तथी आपके जीवन में सुवब नने वली है साथ्विप्ता और सुधता का विशेश महत्व जीवन में रखना चाहिए गरीब बच्चों में यदि आप उनकी सिख्चा में मदद करते हैं यानि यदि आप पाठ पुष्टक, कालम, किताब, इंचेजों को यदि आप लेकर बच्चों में बाटते हैं, देते हैं बुद आपने वाले समय में यदि आपने वीडियोज को देखना चाहते हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ओम नमा श्वै